सब्सक्राइब करने वाले हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब कर देखना और अगर आप चैनल पर नई हो तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस चरूर कर देना तो चलिए करें आज की वीडियो को शुरू करते हैं और इसके साथ हमको एक मिलता है एक रिमोट कंटोल जिससे कि आप इसके कलर्स वगरा कंटोल कर सकते हो इसको आगे टेस्ट करेंगे और बात कर लेते हैं इस तो इसमें हमारे पास यहां पर होते हैं RGB मतलब की red, blue and green आनंसे मैंने इहां पे जो है दो फ्लấuड लाइट को पेचेस किया हैं और यहां पे साथ में सेक्ट को सथ यह इंदेकर के-चेस मेना नहीं कर रहे हैं बाकी मैंने रिव्यू वगेरा देखा है तो कावी सारे लोगों की जो है वर्क कर जाते हैं मैंने सेल वगेरा पीछे डाल दिया इसमें लेकिन फिर वी यह वर्क नहीं कर रहें लेकिन इसका एक अल्टरनेटिव है डोंट परी वह मागे आपको वीडियो में बताने वाला हू सो गाइज आप बात करते हैं मैंने यहाँ पर दूसरी lights को यहाँ पर व stripes अब्सका देखने को मिलेगा बाकी मैंने यहाँ पर आपे पुरा वायर करकेण करके रखा है उस यहाँ आपको आपको जल्ली से ओन करके दिखाते हैं तो यह मैं लगाई लाइट यहां पर और गाइज यह देखिए अभी मैं यहां पर जो है डे लाइट में शूट कर रहा हूं तो आपको इतना ज्यादा कुछ अच्छा एफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा तो अभी फलाल देखेते हैं और मैं इसको अपने तरफ करना नहें पर गज्गक लाइको आपको डेखने को नहीं को नहीं मिलेगा तो इसका एक alternative है अगर आपके पास Redmi का phone है तो भाई उसमें होता है हमारे पास remote का option क्योंकि यहाँ पे remote वाला जो आगे होती है ना light वो यहाँ पे दी हुई है और इसके लिए आपको एक application इसमें install करनी होगी guys जो की है LED RGB remote इस application को install करते ही आपके सामने जो है कुछ इस तरीके एक remote देखिए same to same जैसा remote इसके साथ में आया है आपको same to same वैसा ही remote इस application में देखने को मिलेगा और इसकी सबसेची बात यह है guys यह work करता है properly अभी मैं देखिए इसमें जो off का button है यह रहा off का button मैं जल्दी से हाँ पर दवाता हूं तो आप देखिए यह हो गई off और जैसे मैं इसको on करूंगा इस button से यह हो जाएगी on so guys चलिए अब चलते हम indoor और आपको इसको proper टेस्ट करके दिखाते हैं so guys अब आ चुके हैं हम थोड़ा सा indoor में और मैंने यहां पर एक light मैंने इधर रख रखिया तो यह रहा मेरे पास यहां पर इसका remote control और हम इसको जल्दी से इसको on करते हैं तो यह हो गई हमारी पहली light on और यहां पर एक remote से दोनों वर्क कर देंगे तो background में कुछ ऐसे दिखने वाली है और अगर हम lights को off कर दें कुछ ऐसा लुक आएगा और गाइस पीछे थोड़ा सा effect गाइस इसके आप brightness भी एक्ट्रोल कर सकते हो तो जैसे कि आप देखे हो पीछे जादा brightness हो रही है तो इसके आप brightness थोड़ी ऐसे कर सकते हो दोनों की जैसे कि मैंने यहां पर कर देता हो में green और यहां पर कर देता हूं मैं purple एक ही रीबोट से दोनों light स्वाइथ जैसा कि आप पीछे देख सकते हो मैंने एक साद कर रख रही है और लाइट और जैसे कि brightness को जाला ही हो रही है तो हम इस remote औस थे दिखा रहेता हैं य यह हम करेंगे इसकी दोडीस सथी जान कर देंगा यह हई इंडूर के सब्सक्राइब से लगे और उसके लिए आपको सब्सक्राइबाना तो आपको नेक्स वीडियो में आपको चिखाऊंगा DIY बनाना मतलब आप घर पर ही के इस तरीके से सॉफ्ट बॉक्स बना सकते हो वो मैं आपको नेक्स वीडियो में बताने वाला हूं तो तब तक के लिए यह इनकी पैस लिंक मैंने निचे आप चाहों तो पर्चेस कर सकते हो यह लाइट को जादा महगी नहीं है बहुत ज्यादा चीप लाइट है यह आपको 200-300 रुपे की मिल जाएंगी आपको यह लाइट करने के लिए आप दिखने को मिल जाते हैं जो कि इसके रिमोट कंट्रोल में दिये हुए हैं जैसे कि एक मोड है मारे पास यहां पर फ्लेश मोड तो जैसे ही मैं इस फ्लेश मोड को ऑन करता हूं तो देखें इस तरीके से यह कुछ वर्क करते हैं एक यह था हमारा फ्लेश मोड अब बढ़ते हैं नेक्स्ट मोड की तरफ जो की है एक फेड मोड तो चलिए फेड मोड को भी दिखाते हैं यहाँ पे यह है हमारा फेड मोड जो की वगर डिसको वगर लाइक्स में होता है ना और यहां पर तीसरा जो सबका फिवरेट होता ह है वह स्मूद मोड को करेंगे तो देखे कुछ इस तरीके से आपको बैक्ग्राउंड में चो लाइट से वो चेंज होती ही नजर आएंगी और यह सबसे बैस लगता है मझे और अभी मैं एक सेट आप वीडियो अपकी मेरी जो सेट आप वीडियो जल्दी आपको मेरी चैनल फिर देखने को मिलेगी सो स्टे ट्यूंड और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रख लेना बैज आइकन को जरूर प्रेस कर लेना वीडियो जल्दी आ जाएगी गाईज तो चलिए आप से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई